आज हम लोग आपकी कक्षा दस के अध्याय दो में कविता है धनुष भंग, जिसके रचयिता तुलसीदास जी हैं। इसके चौदहवें भाग की व्याख्या सीखेंगे। इसके पहले हम लोगों ने तेरह भाग देख लिया है। बहुत ही सरल कविता है। सबसे पहले हम लोग इसमें आए हुए सभी शब्दों के अर्थ को जानते हैं, फिर इसकी व्याख्या करते हैं। गिरा, गिरा माने वाणी होता है, आ, वाणी या आवाज। आलिनी माने भ्रमरी होता है, जो भंवरा होता है उसका स्त्रीलिंग भ्रमरी। मुख पंकज यानी मुख रूपी कमल, मुख रूपी कमल, पंकज माने कमल। रोकी मतलब रोक रखा है। प्रकट वही रहेगा, प्रकट करना। न माने नहीं, लाज लज्जा या लाज। निशा माने अंधकार, अवल अंधकार या रात्रि भी कह सकते हैं। अवलोकी मतलब देखकर, लोचन माने आँख, जल माने पानी, रह मतलब रह गया, लोचन माने आँख और कोना मतलब कोने, जैसे वही रहेगा। परम माने अत्यंत या अत्यधिक, कृपण माने कंजूस, कर माने का, सोना वही रहेगा। सकुच मतलब सकुचा गई, व्याकुलता वही रहेगा। बढ़ी मतलब बढ़ा हुआ, जान मतलब जानकर। धरि अर्थात धारण करके, धीरज मतलब धीरज, प्रतीत मतलब विश्वास दिलाया, उर माने हृदय, आनी का मतलब होता है दिलाया, आनी माने दिलाया। तन वही रहेगा, मन वही रहेगा, वचन माने वाणी या वचन ही रह सकता है। मोर मतलब मेरा, पनु माने प्रण, साचा मतलब सच्चा, रघुपति माने श्री रामचंद्र जी। पद सरोज, देखिए पद माने पैर या चरण और सरोज माने कमल, तो पद सरोज का मतलब चरण कमल। चित्त मतलब मन, राचा मतलब अनुरक्त या लगा हुआ। ठीक है, तो सभी कठिन शब्द जो थे हम लोगों ने देख लिए। चलिए इसकी व्याख्या करें। हम लोग इसकी व्याख्या करें इसके पहले थोड़ा सा संदर्भ और प्रसंग की चर्चा कर ली जाए। तो जब मैं इसका पहला भाग आपको पढ़ाया था तो वहाँ पर मैंने इसका संदर्भ बताया था, तो वो संदर्भ इस पूरी कविता के लिए होगा। चलिए, प्रसंग बार बार बदलता है तो यहाँ पर हम प्रसंग लिख लेते हैं।
आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में तुलसीदास जी ने लज्जा के कारण सीता जी का राम के प्रति प्रेम को वाणी द्वारा प्रकट करने की असमर्थता का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है। ठीक है, फिर इसे एक बार देख लीजिए। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में तुलसीदास जी ने लज्जा के कारण सीता जी का राम के प्रति प्रेम को वाणी द्वारा प्रकट करने की असमर्थता का बहुत ही सुंदर वर्णन किया है और आपका प्रसंग पूरा हो जाएगा। चलिए अब व्याख्या की बात करते हैं। आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और पहले थोड़ा सा अपनी तरफ से जोड़ेंगे और लिखेंगे, तुलसीदास जी ने सीता जी की वाणी की असमर्थता का वर्णन करते हुए कहते हैं, सीता जी की वाणी, गिरा माने वाणी, सीता जी की वाणी, फिर अपने जोड़ेंगे रूपी भ्रमरी, गिरा माने वाणी, अलिनी माने भ्रमरी, तो वाणी रूपी भ्रमरी को उनके अपने जोड़िए, उनके मुख कमल ने, मुख पंकज मुख कमल ने रोक रखा है। फिर अपने से जोड़िए, जिसके कारण वह कुछ बोल नहीं पा रही हैं। आगे देखिए, समाज अपने जोड़ेंगे, समाज की लज्जा रूपी रात्रि, समाज की अपने जोड़ेंगे, समाज की लज्जा रूपी रात्रि को देख कर वे अपने प्रेम को न मा, फिर अपने प्रेम को अपने जोड़िए, अपने प्रेम को नहीं प्रकट कर रही हैं। लोचन जल, उनके आँख में प्रेम रूपी जल, लोचन कोना उनके आँख के कोने में ही रह गया। जैसे जैसे अत्यधिक कंजूस व्यक्ति का करमाने का सोना उसके घर के अपने जुड़े उसके घर के किसी कोने में पड़ा रह जाता है। आप चाहें तो इस लाइन को पहले कर सकते हैं, आप इसको भी पहले कर सकते हैं। जिस तरह से अत्यंत कंजूस व्यक्ति का सोना उसके घर के किसी कोने में पड़ा रहता है, बाहर नहीं निकलता है, उसी तरह से सीता जी के आँखों में प्रेम रूपी जल उनकी आँखों के कोने में ही रह जाते हैं, अर्थात वे उन्हें बाहर निकालकर अपने प्रेम को प्रकट नहीं करती हैं। आगे देखिए, अपनी अपने जुड़े अपनी व्याकुलता को बढ़ा हुआ जानकर सीता जी सकुचा गईं। अपनी अपने जुड़े अपनी व्याकुलता को बढ़ा हुआ जानकर सीता जी सकुचा गईं।
और धैर्य धारण करते हुए, धैर्य धीरज, धैर्य माने धारण करके, धीरज वही रहेगा धैर्य, तो धैर्य धैर्य धारण करके अपने हृदय को विश्वास, प्रतीत माने विश्वास दिलाया। यदि तन मन और, और अपने जुड़े तन मन और वचन से मेरा प्रण सच्चा है और श्री रामचंद्र जी के चरण कमल के प्रति मेरा चित्त अनुरक्त है अर्थात लगा हुआ है, तो आगे फिर अपने जुड़ेंगे, क्योंकि आगे अगर इतने पर रोक देंगे तो आपका अर्थ पूरा नहीं होगा। ठीक है, तो, तो सभी के हृदय में वास करने वाले ईश्वर मुझे उनकी दासी अवश्य ही बनाएंगे और आपकी व्याख्या पूरी हो जाएगी। चलिए, यदि कहीं बात आपको समझ में नहीं आई है तो दोबारा देखिए बड़े ध्यान से, आराम से समझ में आ जाएगा। चलिए फिर से एक बार देखते हैं, मैं जल्दी से बताने की आपको कोशिश करता हूँ। अब आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, तुलसीदास जी सीता जी की वाणी की असमर्थता का वर्णन करते हुए कहते हैं, सीता जी की वाणी रूपी भ्रमरी को उनके मुख कमल ने रोक रखा है, जिससे वह उसे प्र-, बोलकर प्रकट नहीं कर पा रही हैं, तथा समाज की लज्जा रूपी रात्रि को देखकर भी वे अपने प्रेम को, अपने जुड़े हुए अपने प्रेम को प्रकट नहीं कर रही हैं। जिस तरह से, यहाँ पहले कर लीजिए कविता में आगे पीछे, जिस तरह से अत्यंत कंजूस का सोना उसके घर के किसी कोने में पड़ा रह जाता है, बाहर नहीं निकलता है, उसी तरह से सीता जी की आंखों में प्रेम रूपी जल उन आँखों को ना उनकी आंखों के कोने में ही रह जाते हैं। अपनी, अपने जोड़े अपनी व्याकुलता को बढ़ा हुआ जानकर सीता जी सकुचा गई और धैर्य धारण करते हुए अपने हृदय को विश्वास दिलाया कि यदि तन मन वचन से मेरा प्रण सच्चा है और श्री रामचंद्र जी के चरण कमल के प्रति मेरा चित्त अनुरक्त है, चाहे अनुरक्त है चाहे लगा हुआ है, तो सभी के हृदय में, अपने जुड़िए, तो सभी के हृदय में वास करने वाले ईश्वर
मुझे उनकी दासी अर्थात श्री रामचंद्र जी की दासी अवश्य बनाएंगे और आपका, आपकी जो व्याख्या है वो पूरी हो जाएगी। आज इतना ही, कल इसके आगे की जो चार लाइन है हम लोग उसको समझने का प्रयास करेंगे।